ओके, दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे गूगल फोटो के बारे में। देखिए, पहले मैं आपको मेरी बात बता दूं कि मैं गूगल फोटो को दो हज़ार बारह से यूज कर रहा हूं। अभी जो आप स्क्रीन पर फोटो देख रहे हैं ये दो हज़ार बारह में कैप्चर की थी। पता है पता है मैं उस टाइम पे कुछ ज्यादा ही हैंडसम था। अब देखिए सीन यह है कि भाई गूगल फोटो में हमें पंद्रह जी बी की स्टोरेज मिलती है और उसी पंद्रह जी बी की स्टोरेज में हमें जीमेल का डेटा रखना है, हमारे गूगल ड्राइव का डेटा रखना है अगर कोई फाइल अपलोड की है, और साथ साथ में गूगल फोटो का भी डेटा रहता है। तो भाई ये पंद्रह जी बी है ना भाई फटाफट से खत्म हो जाती है। मगर भाई मेरे लिए पिक्चर थोड़ी सी अलग है क्योंकि यहां पर मुझे गूगल फोटो की अनलिमिटेड स्टोरेज मिली हुई है। यस, आपने बिल्कुल सही सुना भाई, अनलिमिटेड स्टोरेज। मैं जितने चाहूं उतने फोटो यहां पर अपलोड कर सकता हूं, जितना चाहे उतना कर सकता हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको वही सारी ट्रिक बताने वाला हूं। हालांकि इनमें से कुछ ट्रिक ऐसी है जिसे हम जुगाड़ बोल सकते हैं और कुछ ट्रिक ऐसी है जो बिल्कुल ऑफिशियल है। मतलब ऑफिशियल बोले तो इसमें कुछ आपको करना नहीं है, ऑफिशियली आपको अनलिमिटेड स्टोरेज मिल सकती है। तो सारी चीजें मैं आपको बताने वाला हूं। तो भाई अगर आप गूगल फोटो पर सारे फोटो अपलोड करते रहते हैं, अगर आप अपनी गूगल फोटो को अनलिमिटेड स्टोरेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो भाई वीडियो को पूरा देखिएगा। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूंगा, वीडियो को लाइक किया नहीं किया ना भाई वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ, मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं itech. ट्रिक नंबर वन, वैसे तो सभी लोगों को पता है, बट अगर आपको नहीं पता तो आप ये जान लीजिए कि गूगल के जितने भी पिक्सल फोन है ना, उन सभी फोन में गूगल फोटो की अनलिमिटेड स्टोरेज दी जाती है। क्योंकि भाई जितने भी पिक्सल फोन है उन सभी को गूगल कंपनी ने बनाया है और गूगल फोटो एल्बम भी गूगल कंपनी का ही प्रोडक्ट है। तो सिंपल सी बात है, गूगल पिक्सल में आपको गूगल फोटो एल्बम की स्टोरेज अनलिमिटेड मिलेगी। तो ये बात तो यहां पर क्लियर हो चुकी है। बट अब अगर हम बात करें कि भाई हम इसे अनलिमिटेड कैसे यूज करें, तो देखिए भाई यहां पर आपको यह करना होगा कि आप अपने डिवाइस को पिक्सल फोन बना दीजिए। यानी कि आपको अपने एंड्रॉइड डिवाइस में कुछ ऐसा करना होगा जिससे आपका डिवाइस पिक्सल फोन बन जाए, जिससे होगा ये कि गूगल फोटो को अपने आप ही लगने लगेगा आपके डिवाइस के अंदर कि भाई मैं तो पिक्सल फोन में हूं, और आपको ऐसे ही अनलिमिटेड स्टोरेज मिल जाएगी। तो यहां पर मैं आपको बताता हूं कि ये सब कुछ आप कैसे कर सकते हैं। बट ये सारी चीजें करने के लिए थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, क्योंकि भाई पहले तो आपको अपने डिवाइस को रूट करना पड़ेगा। रूट करने के बाद यहां पर आपको पिक्सल के कस्टम रोम को इंस्टॉल करना पड़ेगा। अब देखिए गूगल पे जाके अगर आप सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारे ऐसे गूगल पिक्सल के कस्टम रोम मिल जाएंगे, जिसे इंस्टॉल करने के बाद आपका डिवाइस पिक्सल फोन बन जाएगा।
अरे कहना क्या चाहते हो?
मैं आपको थोड़ा आसान शब्दों में समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए अगर आपके पास एम आई का, वीवो, ओप्पो, सैमसंग किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन है, अब उसमें जो सॉफ्टवेयर चल रहा है उस सॉफ्टवेयर को डिलीट करके आप पिक्सल वाला सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करेंगे। अब आपके पास डिवाइस समझ लीजिए कि एम आई का है, बट उसमें जो सॉफ्टवेयर है ना, उसके अंदर जो यू आई है, जो उसका रोम है, वो हो जाएगा पिक्सल का। अब अगर सॉफ्टवेयर पिक्सल का है, डिवाइस चाहे कोई भी है, बट सॉफ्टवेयर अगर पिक्सल का है तो उसमें जब गूगल फोटो ऐप अगर इंस्टॉल करेंगे ना तो उसे ऐसा ही लगेगा कि वो गूगल पिक्सल में है और अपने आप ही आपको अनलिमिटेड स्टोरेज जो है वो मिल जाएगी। इसके बाद की जो ट्रिक है ये उन लोगों के लिए जो ये सारा झोलझाल करना नहीं चाहते हैं कि भाई इंस्टॉल करो, रूट करो, भाई ये सारा नहीं करना है, भाई कोई आसान तरीका बताओ, तो थोड़ा ध्यान से समझिएगा। देखिए आसान तरीका ये है कि फॉर एग्जाम्पल अभी आपके पास जो जीमेल आईडी है उस पर आपको पंद्रह जीबी की तो स्टोरेज मिलती है। अब आप क्या करें, एक और जीमेल आईडी बनाएं तो उस पर भी आपको पंद्रह जीबी की स्टोरेज मिल जाएगी। तो उस आईडी पर आप पूरे के पूरा पंद्रह जीबी के फोटो अपलोड कर दें। अब फोटो अपलोड करने के बाद क्या होगा कि उस जीमेल आईडी पर आपको शेयर करना होगा अपने मेन अकाउंट पर, यानी कि उस जीमेल आईडी पर शेयर कर दीजिए अपने मेन अकाउंट को, तो वो सारे फोटो आपके मेन अकाउंट के एल्बम में देखने को मिल जाएंगे। और अगर आपको और फोटो अपलोड करने हैं तो एक और जीमेल आईडी बना लो और उसे भी शेयर कर दो अपने मेन अकाउंट पर, तो वो सारे भी फोटो आपको अपने मेन अकाउंट पर दिखाई देंगे। इसी तरह से आप जीमेल आईडी बनाते जाओ, पंद्रह जीबी आपको मिलते जाएंगे, फोटो अपलोड करते जाओ और अपने मेन जीमेल आईडी पर शेयर करते जाओ। तो यहां पर सिंपल सी बात है, आप जितने भी जीमेल आईडी बनाएंगे उन सबके शेयरिंग फोटो आपके मेन अकाउंट पे दिखाई देंगे। और यहां पर आप चाहें तो अपने मेन अकाउंट पर कुछ कर भी नहीं सकते, मतलब कुछ अपलोड भी नहीं करोगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि सारा फोटो अपलोड हो रहा है आपके दूसरे जीमेल आईडी पर और वहां पे शेयर हो रहे हैं आपके मेन अकाउंट पर। समझ रहे हो ना भाई, भाई कमाल की ट्रिक है। तो आप समझ लीजिए कि अगर आपने दस जीमेल आईडी बना ली है ऐसे ही, तो आपके पास भाई डेढ़ सौ जीबी हो जाएगी। तो डेढ़ सौ जीबी में आप कितने फोटो अपलोड करोगे और वो सारे फोटो शेयर हो जाएंगे आपके मेन अकाउंट पर। तो ऐसे करके भी आप अनलिमिटेड स्टोरेज का मजा ले सकते हैं। ट्रिक नंबर थ्री, अब अगर आप गूगल फोटो को लेकर बेहद ही सीरियस हैं, फोटो वगैरह अपलोड करते रहते हैं और आपको स्टोरेज की दिक्कत आ रही है, तो देखिए यहां पर मैं आपसे कहना चाहूंगा कि आप पिक्सल फोन खरीद लें। देखिए वैसे तो पिक्सल फोन काफी महंगे आते हैं, बट अगर आपको कहीं पर भी सेकंड हैंड फोन मिल जाता है तो आप वहां पे सारे फोटो अपलोड कर सकते हैं। मतलब एक बार पिक्सल फोन आपके पास आ गया ना भाई, आपके पास अनलिमिटेड स्टोरेज भी आ जाएगी। तो देखिए अगर आप गूगल फोटो एल्बम को लेकर बेहद ही सीरियस हैं, सारे फोटो अपलोड करते रहते हैं, तो भाई फिर पिक्सल फोन खरीद लो, नया लो पुराना लो कोई भी लो, बट पिक्सल फोन अगर है तो अनलिमिटेड स्टोरेज है। इसके बाद की जो ट्रिक है वो है सब्सक्रिप्शन प्लान। अगर आप गूगल फोटो में देखेंगे तो वहां पे आपको स्टोरेज प्लान भी मिल जाएगा। जैसे कि अगर आप एक सौ तीस रुपए हर महीने देते हैं तो आपको सौ जीबी मिलेगा, दो सौ दस रुपए अगर हर महीने देते हैं तो आपको दो सौ जीबी मिलेगा, और छह सौ पचास रुपए अगर आप देते हैं हर महीने तो आपको दो टेराबाइट तक की स्टोरेज मिलेगी। अब देखिए ये आप पे डिपेंड करता है कि आप खरीदते कि नहीं खरीदते, वैसे मुझे ये काफी महंगे प्लान लग रहे हैं। इसके बाद की जो ट्रिक है वो ये है कि आपको गूगल फोटो एल्बम जैसा एक दूसरा क्लाउड स्टोरेज ढूंढना होगा। अगर आप गूगल पे जाके सर्च करेंगे तो आपको बहुत सारी ऐसी वेबसाइट मिल जाएगी जहां पर आपको क्लाउड स्टोरेज मिल जाती है, पंद्रह जीबी, पच्चीस जीबी, पचास जीबी। तो उन स्टोरेज का यूज करके भी आप अपने सारे फोटो सेव रख सकते हैं। बट दिक्कत ये आती है कि यार उन सभी क्लाउड स्टोरेज पर हम बहुत ज्यादा भरोसा नहीं कर सकते हैं। हम गूगल पे भरोसा करेंगे और वैसे भी गूगल के पास हमारी सारी इंफॉर्मेशन होती है, बट दूसरी सारी वेबसाइट ऐसी होती है जो हमारे फोटो शायद कहीं सेल कर दें, कहीं बेच दें, कहीं अपलोड कर दें, कुछ भी कर दें, कोई गारंटी नहीं होती है, ठीक है। बट मैं सोचता हूं कि एक ऐसा वीडियो बनाऊं जिसमें आपको एक ऐसी क्लाउड स्टोरेज वेबसाइट के बारे में पता चले जो आपके सारे डेटा सिक्योर रखे, ना ही कहीं पर लीक करे, ना ही किसी को बेचे। मैं सोचता हूं कि इस पर एक वीडियो बनाऊं। आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, तो मैं कुछ ऐसी वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जहां पर आपको फ्री में क्लाउड स्टोरेज मिल जाएगी। बट फिलहाल गूगल पे बहुत सारी चीजें हैं, ठीक है, तो ढूंढना पड़ेगा, बट रिसर्च करेंगे और आपको जरूर से बताएंगे। बट वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, तभी बताऊंगा। हाँ सही बता रहा हूँ, वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और अगर ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को शेयर करना उन लोगों को जो अपने फोटो गूगल फोटो पे अपलोड करते हैं, क्योंकि उन लोगों के लिए ये सारी ट्रिक काफी ज्यादा यूजफुल रहने वाली है। तब तक अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों, टेक केयर, बाय।